ओम शांति। बाप दादा मधुबन। आज की मधुर मुरली नौ सात दो हजार चौबीस। मीठे बच्चे, सच्चे बाप के साथ अंदर बाहर सच्चा बनो, तभी देवता बन सकेंगे। तुम ब्राह्मण ही फरिश्ता सो देवता बनते हो। प्रश्न, इस ज्ञान को सुनाने व धारण करने का अधिकारी कौन होता है? उत्तर, जिससे ऑलराउंडर पाठ बजाया है, जिसने सबसे जाति भक्ति की है, वही ज्ञान को धारण करने में बहुत तीखे जाएँगे। ऊंच पद भी वही पाएँगे। तुम बच्चों से कोई पूछते हैं, तुम शास्त्रों को नहीं मानते हो, तो बोलो जितना हमने शास्त्र पढ़े हैं, भक्ति की है, उतना दुनिया में कोई नहीं करता। हमें अब भक्ति का फल मिला है, इसलिए अब भक्ति की दरकार नहीं। ओम शांति। बेहद का बाप बेहद के बच्चों को बैठ समझाते हैं। सभी आत्माओं का बाप सभी आत्माओं को समझाते हैं, क्योंकि वह सर्व का सदगत दाता है। जो भी आत्माएँ हैं, जीव आत्माएँ ही कहेंगे। शरीर नहीं तो आत्मा देख नहीं सकती। आज की मुरली से मुख्य दस पॉइंट। पहली पॉइंट, तुम बच्चों को जिनको गुल गुल फूल बनाकर याद की यात्रा सिखलाते हैं, योग अक्षर भक्ति का है। ज्ञान देने वाला एक ज्ञान का सागर है, उनको ही सदगुरु कहा जाता है। दूसरी पॉइंट, सच्चे बाप के साथ अंदर बाहर सच्चा बनना है। पहले तो कदम कदम पर झूठ ही था, वह सब छोड़ना पड़ेगा। तीसरी पॉइंट, बाप को जानकर भी विकर्मों को विनाश नहीं किया तो सजाएँ खाकर हिसाब किताब चुकतू करना पड़ेगा, फिर पद भी बहुत कम मिलेगा। चौथी पॉइंट, अभी तुम यहाँ पुरुषार्थी हो, संपूर्ण पवित्र नहीं। संपूर्ण पवित्र को फरिश्ता कहा जाता है, जो पवित्र नहीं उनको पतित ही कहते हैं। फरिश्ता बनने के बाद फिर देवता बनते हो। पांचवी पॉइंट, याद की यात्रा और ज्ञान से भक्ति में ज्ञान होता नहीं, सिर्फ ज्ञान एक ही बाप देते हैं। ब्राह्मण को ब्राह्मण चोटी है ना, अभी तुम ब्राह्मण हो, फिर बाजोली खेलेंगे। ब्राह्मण देवता छत्री इसको कहा जाता है विराट रूप। छठवीं पॉइंट, संन्यासी कहते हैं ब्रह्म से योग लगाना है। अब ब्रह्म तत्व तो बहुत बड़ा लंबा चौड़ा है, जैसे आकाश में स्टार्स देखने में आते हैं, वैसे वहाँ भी छोटे छोटे स्टार मिसल आत्माएँ हैं। वह है आसमान से पार, जहाँ सूर्य चाँद की रोशनी नहीं, तो देखो कितने छोटे छोटे रॉकेट वो तुम। तब बाबा कहते हैं, पहले पहले आत्मा का ज्ञान देना चाहिए, वह तो एक भगवान ही दे सकते हैं। सातवीं पॉइंट। पुरानी दुनिया और नई दुनिया में रात दिन का फर्क है। कल नई दुनिया थी, आज पुरानी है। कल की दुनिया में का था यह तुम समझ सकते हो। जो जिस धर्म का है उस धर्म की स्थापना करते हैं। आठवीं पॉइंट। बाप कहते हैं, तुम बच्चों को कोई तकलीफ नहीं देता हूँ, बच्चों को तकलीफ कैसे देंगे? मोस्ट बिलवेड बाप है ना। कहते हैं, मैं तुम्हारा सदगति दाता, दुख हरता सुख करता हूँ। नवी पॉइंट। आत्मा तो एक शरीर से निकल दूसरे में चली जाती है। आत्मा ना घटती ना बढ़ती ना कभी मृत्यु को पाती है। यह खेल बना हुआ है। दसवीं पॉइंट। बाप कहते हैं, सेकंड में स्वर्ग की बादशाही लो, सिर्फ बाप को जानो, सभी आत्माओं का बाप तो है ना। कहते हैं मैं तुम्हारा बाप हूँ। अच्छा, धारणा के लिए मुख्य सार पहली पॉइंट। रचयिता और रचना के राज को यथार्थ समझ आस्तिक बनना है। ड्रामा के ज्ञान में मूझना नहीं है। अपनी बुद्धि को हद से निकाल बेहद में ले जाना है। दूसरी पॉइंट। सूझ वतन वासी फरिश्ता बनने के लिए संपूर्ण पवित्र बनना है। आत्मा में जो किचड़ा भरा है उसे याद के बल से निकाल से करना है। वरदान आज बाबा ने दिया, ईश्वरी रस का अनुभव कर एक रस स्थिति में स्थित रहने वाली श्रेष्ठ आत्मा भव। स्पष्टीकरण, जो बच्चे ईश्वरी रस का अनुभव कर लेते हैं, जो बच्चे ईश्वरी रस का अनुभव कर लेते हैं उनको दुनिया के सब फीके रस लगते हैं। जब है ही एक रस मीठा तो एक ही तरफ अटेंशन जाएगा ना, सहज ही एक तरफ मन लग जाता है, मेहनत नहीं लगती। बाप का स्नेह, बाप की मदद, बाप का साथ, बाप द्वारा सर्व प्राप्तियां सहज एक रस स्थिति बना देती हैं। ऐसी एक रस स्थिति में स्थित रहने वाली आत्मा ही श्रेष्ठ है। स्लोगन आज बाबा ने दिया, किचड़े को समाप्त कर रत्न देना ही मास्टर सागर बनना है। सॉरी, किचड़े को समा कर रत्न देना ही मास्टर सागर बनना है। ओम शांति।